आज हम चल रहे हैं गुजरात के नज़दीक वडोदरा से एक सौ तीस किलोमीटर दूर स्तंभेश्वर महादेव मंदिर के दर्शन करने के लिए, वहां की जानकारी को प्राप्त करने के लिए। कहा जाता है यह मंदिर समुद्र के बहुत नज़दीक है और यह मंदिर का अभिषेक, बाबा का अभिषेक समुद्र स्वयं दिन में दो बार करने आता है और ये मंदिर पूरी तरीके से समुद्र में समा जाता है। ये मंदिर की जानकारी मैंने अपने चैनल fog Indian culture पर विस्तृत रूप से और यहाँ के जो पंडित हैं, यहाँ के जो इस मंदिर की सेवा विगत पैंतीस सालों से दे रहे हैं, उनसे भी पूरी जानकारी को प्राप्त करने का हमने प्रयास किया है और उसे मैंने अपने विस्तृत वीडियो जो कि fog Indian culture पर है उस पर दिखाने का प्रयास किया है। आप मेरे चैनल पर जाकर के विस्तृत से उस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ये मंदिर चारों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है और यहाँ की लहरें जो कि दिन में काफ़ी दूर नजर आती हैं, लेकिन शाम होते होते ये समुद्र की लहरें मंदिर के निकट आ जाती हैं। बाबा का अभिषेक करते हुए ये मंदिर पूरी तरीके से समुद्र के आगोश में समा जाता है। कहा जाता है कि इसी स्थान पर, इसी मंदिर के स्थान पर, इसी स्तंभेश्वर महादेव की जगह पर बर्बरिक जो आज खाटू श्याम है, उन्होंने यहाँ घनघोर तपस्या की थी। अपने सारे अस्त्र शस्त्र और सिद्धियां इसी जगह से प्राप्त की थी। और भी इस मंदिर के बारे में कई सारी प्राचीन कथाएं और कई सारी किंवदंतियां हैं जो कि मैंने विस्तार से और यहाँ के जो सेवा दे रहे हैं पंडित जी हैं उनसे जानकारी प्राप्त करके अपने वीडियो के माध्यम से पूरी तरीके से आप लोगों के समक्ष देने का प्रयास किया है। एक ऐसा मंदिर है जो कि अपने आप में बहुत ही प्राचीन और भव्यता रखता है। पांडवकालीन इतिहास भी इस मंदिर से जुड़ा हुआ है। मंदिर में नंदी और साथ ही बाबा भी महादेव का अभिषेक करते हुए कई सारे भक्त यहाँ नित्य प्रतिदिन आते हैं और बाबा का आशीर्वाद और बाबा की कृपा प्राप्त करते हैं। यहाँ पर भक्तों के लिए भोजन की व्यवस्था भी रखी गई है। यहाँ पर गाड़ियों की पार्किंग की पूर्ण सुविधा है और यहाँ पर आने पर भक्तों को एक प्रकृति के बीच बसा हुआ एक स्थापित मंदिर अलग ही मनोरम दृश्य प्रस्तुत करता है। यहाँ पर आने का मार्ग भी बहुत सुगम है, बहुत आसान है, बहुत सीधा है, पक्का रास्ता है। यहाँ पर आसानी से आ सकते हैं और बाबा के दर्शन को प्राप्त कर सकते हैं, जिससे आप मेरे विस्तृत वीडियो के माध्यम से आप देख सकते हैं और दर्शन प्राप्त कर सकते हैं।